हेलो नमस्कार, वेलकम। कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप सभी का भाई kgs टीचिंग के चैनल पर। आज आप लोगों के लिए बहुत ही मतलब एक ऐसी जानकारी लेकर के आया हुआ हूं। जब भी आप टीचिंग की तैयारी करते हैं उसके लिए बेसिक रूप से बहुत ही ज़्यादा जरूरी होती है, बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आज हम बात करने वाले हैं ctet के बारे में। ctet सभी देना चाहते हैं और जिन लोगों ने भी बीएड कर रखा हो, बीटीसी कर रखी हो, डाइट कर रखी हो, सभी देना चाहते हैं ctet. तो आज हम जानेंगे ctet के बारे में ही और आखिर क्या होता है ये ctet, कौन-कौन भर सकता है फॉर्म। तो भाई ctet 2024 के लिए योग्यता क्या है, पेपर पैटर्न क्या होता है, इसके अलावा अपीयरिंग या नेगेटिव मार्किंग होती है कि नहीं होती, इन सारी चीजों के बारे में आज हम बात करने वाले हैं। ठीक है, योग्यता के बारे में बात कर लेते हैं, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात कर लेते हैं ctet के लिए। तो पेपर वन और पेपर टू दो तरीके के पेपर होते हैं इसमें। ठीक है, पेपर वन और पेपर टू, इनके सिलेबस क्या होते हैं इनके बारे में अभी हम अलग से बात करेंगे, सिलेबस वगैरह के बारे में। लेकिन अभी हम बात कर रहे हैं ये जो पेपर है ctet का पेपर दो भागों में होता है, पेपर वन और पेपर टू। पेपर वन उनके लिए होता है जिन लोगों ने ट्वेल्थ पास कर रखा हो, प्लस इस इससे रिलेटेड डिप्लोमा कर रखा हो और प्लस ctet पास कर रखा होगा। तीन चीजें जरूरी हैं। उसी तरीके से पेपर टू में भी आगे हम डिस्कस करने वाले हैं कौन-कौन फॉर्म भर सकते हैं। तो चलिए हम बात कर लेते हैं पेपर वन के लिए। तो पेपर वन कौन भर सकता है, जो पहली से पांचवी के लिए ctet होता है वो कौन-कौन भर सकता है। तो कहते हैं कम से कम जो है पचास परसेंट मार्क्स होना चाहिए, ठीक है ना। पचास परसेंट अंकों के साथ में सीनियर सेकेंडरी, सीनियर सेकेंडरी का मतलब होता है ट्वेल्थ क्लास, ठीक है, ट्वेल्थ क्लास या इसके समकक्ष उत्तीर्ण होना चाहिए। एनसीटी के नियमों और विनियमों के अनुसार प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा, अब यह ध्यान रखना चाहे डीएलएड हो, चाहे आपका बीटीसी हो, चाहे आपका चार वर्षीय क्या है बीएलएड है, बैचलर ऑफ एलिमेंट्री एजुकेशन है ना, या बीएलई हो या बीएलएड हो, जो भी आप इनमें से जो आपका डिप्लोमा वाली होती है, अर्थात जो आपके ट्वेल्थ पास करने के बाद एक टीचर बनने के लिए आपको ट्रेनिंग की आवश्यकता होती है, वो ट्रेनिंग सर्टिफिकेट एक तरीके से है, यह इनमें से कुछ ना कुछ होना आपके पास अनिवार्य है। साथ साथ में क्या है भाई आपके लिए कि माध्यमिक स्तर उसी के बारे में ही बात कर रहे हैं। माध्यमिक स्तर या इसके समकक्ष कम से कम 45 परसेंट अंक होना चाहिए या प्रारंभिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा के अंतिम वर्ष में उपस्थित होना चाहिए। बड़ा ध्यान से समझना, अंतिम ईयर अगर कर रहे हैं, अंतिम ईयर में है, तब भी आप फॉर्म भर सकते हैं। अगर आपने जैसे डाइट कर रहे हैं, जेबीटी कर रहे हैं, बीएलएड कर रहे हैं, अगर अंतिम साल में है तो आप अपेयरिंग में माने जाएंगे और आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। ठीक है, अगले देख लेते हैं, एक अगला पार्ट है इसी में पेपर टू के लिए ही कि सीनियर सेकेंडरी स्कूल इसके समकक्ष 50 परसेंट हो और आपने दो वर्षीय डिप्लोमा अंतिम वर्ष में शामिल है तो ये ऑप्शन में है या या करके वो सारे ऑप्शन में बता रहा हूं क्या है। उम्मीदवार को किसी भी मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से या संस्थान से कम से कम 50 परसेंट अंकों के साथ में प्रारंभिक शिक्षा में स्नातक की डिग्री अगर कर रखी है, है ना, बीएलएड के साथ में चार वर्षों के अंतिम वर्षों में उत्तीर्ण होना चाहिए या अभी भी अध्ययनरत होना चाहिए, या तो अंतिम साल में है या उत्तीर्ण कर चुके हैं तो भी बीएलएड कर रखा है। बीएलएड और बीई अलग अलग हैं, जो कि चार साल की दो डिग्रियां होती हैं, दो साल वाली भी, ये सभी पहली से पांचवी तक के लिए जो डिग्रियां होती है, अगर इनमें से आपने कर रखा है तो आप पेपर फर्स्ट के लिए एलिजिबल हैं। अब बात कर लेते हैं हम पेपर सेकंड के बारे में। पेपर सेकंड के बारे में जरा हम बात कर लेते हैं। और पेपर सेकंड में अगर हम देखते हैं दो साल या ब्रिज कोर्स कर, अब साथ में क्या कह रहा है पेपर वन के बारे में सुनिएगा। जिन उम्मीदवारों के पास बैचलर डिग्री है, ग्रेजुएशन है, ये बीच में आया था लेकिन फिर बंद कर दिया गया है। जिन उम्मीदवारों के पास बैचलर डिग्री ग्रेजुएशन में 50 परसेंट अंक हैं और जिनके पास बीएड, ऐसे उम्मीदवार प्राथमिक शिक्षक के रूप में नियुक्त होने के दो साल के भीतर छह महीने का ब्रिज कोर्स करना होगा जो एनसीटी द्वारा मान्यता प्राप्त है। बस समस्या क्या है, अभी आप देख रहे होंगे कि सुप्रीम कोर्ट ने जो बीएड वाले थे उनको मना कर दिया कि भाई प्राइमरी में अप्लाई नहीं कर सकते हैं, तो इस वजह से ये वाले पार्ट में थोड़ी सी दिक्कत आ गई है। बाकी यही अभी भी चेंज नहीं किया है, ctet ने अपने उसमें नहीं चेंज किया है, ये लोग भर सकते हैं और ये लोग जो है ctet का फॉर्म कर सकते हैं, मतलब ग्रेजुएशन वाले भी फर्स्ट पेपर को भर सकते हैं, अभी तक कोई चेंजेस नहीं है। अब आगे चलते हैं जरा हम पेपर टू के लिए, जो कि कक्षा छठी से आठवीं तक के लिए है, उनके बारे में बात कर लेते हैं। कम से कम 50 परसेंट के साथ में सीनियर सेकेंडरी या इसके समकक्ष उत्तीर्ण होना चाहिए। प्राथमिक शिक्षा में दो वर्षीय डिप्लोमा, चार वर्षीय बैचलर इंटरलेमेंट। अगर हम बात करते देखो यहां पर ये आठवीं तक पढ़ाने के लिए वो लोग भी जरूरी हैं, मतलब वो लोग भी एलिजिबल हैं जिन्होंने बीएलएड कर रखा। तो बीएलएड वालों के हाथ में लड्डू कैसे भाई, वो प्राइमरी वाले में भी भर सकता है और छठी से आठवीं तक वाले में भी अप्लाई कर सकता है। टीजीटी में भले ना जाए लेकिन वो कर सकता है। इसके अलावा बीए बीएससी के किसी भी अंतिम वर्ष में उपस्थित होना चाहिए। बीए कर रखा, बीएससी कर रखा, उसके अंतिम वर्ष में है और बीए बीएड की डिग्री कंप्लीट कर दी है ट्वेल्थ के लेवल पर, तो वो इसके लिए अप्लाई कर सकता है। तो छोटी सी चीज जानकारी ये हो गई। अब बात कर लेते हैं आगे इनके बारे में ही, छठी से आठवीं के लिए। उम्मीदवार को स्नातक में अंतिम वर्ष में उत्तीर्ण हो या उपस्थित हो, दोनों में से जो भी पहले हो जाए, या तो उत्तीर्ण हो या फिर उपस्थित होना चाहिए। मतलब यहां पर या तो आप अपेयरिंग में हैं या उत्तीर्ण कर चुके हैं, दोनों लोग भर सकते हैं। दो साल का डिप्लोमा होना चाहिए। अब बीएड भी दो वर्षीय होता है और पहले एक वर्षीय होता, तो सबके लिए दिया गया है। उम्मीदवार के पास ग्रेजुएशन में 50% अंक होने चाहिए और एक वर्षीय बीएड उपस्थित होना चाहिए विशेष शिक्षा खंड में। मतलब यहां पर समझ में आ गया होगा आप लोगों को छठी से आठवीं के लिए अगर एक वर्षीय है तो 50% ग्रेजुएशन में पास होना चाहिए, एक वर्ष में उपस्थित हो चुका हो, है ना, और हो सकता है बाद में सेकंड ईयर में हो तो भी काम चल जाएगा। अब इसके अलावा देखिए इसी के संदर्भ में आगे है हमारा पेपर टू के बारे में कि एनसीटी के अनुसार स्नातक में कम से कम 45% अगर मतलब जिनका ग्रेजुएशन में 45% मार्क्स है और यहां पर बात कर रहा एक वर्षीय बैचलर इन एजुकेशन मतलब बीएड कर रखा हो, शामिल में होने वाले उम्मीदवार भी इसको भर सकते हैं। उम्मीदवार ने बीएड प्रोग्राम उत्तीर्ण किया हो, मतलब बीएड प्रोग्राम उत्तीर्ण किया हो और एनसीटी से मान्यता प्राप्त है, वह लोग भी इसको भर सकते हैं। अब आपको पता है जिन्होंने बीएड किया होगा मतलब ग्रेजुएशन पास ही किया होगा, ग्रेजुएशन के बाद बीएड किया होगा, तो वो आसान से भर सकते हैं, उसमें कोई संदेह नहीं है। अब चलते हैं जरा हम थोड़ा सा और आगे और एक नई घोषणा पत्र जरा देख लेते हैं। क्या कह रहा है कि यहां पर एनसीटी के द्वारा जो मान्यता प्राप्त 2024 के लिए है कि संशोधित पात्रता मानदंड की घोषणा कुछ की गई है कि जो अभ्यर्थी किसी भी शिक्षक प्रशिक्षण कार्यक्रम टीटीसी से गुजर रहे हैं, है ना, गुजर रहे हैं, उनमें प्रवेश ले रहे हैं, उन्हें अध्ययनरत माना जा सकता है और वह टीईटी परीक्षा के पात्र होंगे। एनसीटी का जो नया नियम आया था उसमें यह बताया गया, तो बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर जी मैं फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले चुका हूं, क्या मैं भी ctet भर सकता हूं? तो एनसीटी का नया जो ये संशोधित मानदंड आया है, एनसीटी के द्वारा घोषणा पत्र की दायर किया गया था, कि भाई ये कहता कि अगर फर्स्ट ईयर में भी किसी ने बीएड में, फर्स्ट ईयर में भी किसी ने बीटीसी में एडमिशन ले लिया है तो भी वह भर सकता है। पहले कहते थे सेकंड ईयर में या अपेयरिंग वाले भर सकते थे, लेकिन अब नया ये कह रहा है उसके अनुसार टीईटी से जो गुजर रहे हैं, जिन्होंने पहला साल भी एडमिशन ले लिया है तो भी वह भर सकेंगे। केंद्रीय विद्यालय या नवोदय विद्यालय समिति जैसे स्कूलों के लिए आवेदन करने वाले शिक्षकों को भर्ती नियमों के अनुसार गुजरना होगा, जिसके तहत न्यूनतम योग्यता का उल्लेख किया गया है। अब देखो, जो नवोदय विद्यालय है और केवीएस है उनके नियम थोड़े से अलग हो सकते हैं, उन सारे नियमों का हमें पालन करना पड़ेगा। लेकिन ctet की परीक्षा देने के लिए यदि आप फर्स्ट ईयर में भी एडमिशन लिए हैं तो भी आप फॉर्म को फिलअप कर पाएंगे, कोई नहीं रोकेगा आपको। अब बात कर लेते जरा हम पैटर्न के बारे में, पेपर का पैटर्न क्या है। तो पेपर के पैटर्न में अगर हम बात करते हैं, देखो पांच जो पेपर फर्स्ट है, तो पेपर फर्स्ट में आप देखेंगे पांच सब्जेक्ट होते हैं। सीडीपी जिसको कहते हैं चाइल्ड पेडागोजी, लैंग्वेज कंपलसरी, इसमें हिंदी इंग्लिश जो भी अपने इच्छा अनुसार रखिए आप। लैंग्वेज टू तीस नंबर का, सेकंड लैंग्वेज दो लैंग्वेज होती है साठ नंबर की। मैथ होगा तीस नंबर का और तीस नंबर की एनवायरनमेंट होंगी। तीस ही क्वेश्चन होंगे और तीस तीस नंबर के होंगे, ढाई घंटे का पेपर होगा, सिंपल सी बात है। और इसका सिलेबस अगले किसी वीडियो में मैं डिस्कस आपसे कर दूंगा। अब चलते जरा आगे सेकंड पेपर के बारे में। सेकंड पेपर में चाइल्ड डेवलपमेंट मतलब सीडीपी का यहां पर भी तीस नंबर है। लैंग्वेज वन कंपलसरी, लैंग्वेज टू भी कंपलसरी, मतलब दो लैंग्वेज आपको लेनी ही लेनी है, लेकिन वो डिपेंड करता है कि आप कौन सी लैंग्वेज ले रहे हैं, हिंदी, इंग्लिश, संस्कृत, उर्दू, बहुत सारे अपने मन से आप ले सकते हैं। मैथमेटिक्स एंड साइंस की बात करते हैं तो तीस तीस नंबर का आता है। सोशल स्टडीज वाले सोशल साइंस लेंगे और भाई मैथ और साइंस वाले मैथ और साइंस लेंगे। दो तरह के पेपर होते हैं, मैथ और साइंस का अलग होता है और सोशल साइंस वालों का अलग होता है। कुल मिलाकर डेढ़ सौ होते हैं, ये ऑप्शनल होता है उनके लिए। जो मैथ और साइंस वाले हैं वो मैथ साइंस लेते हैं, जो सोशल साइंस वाले हैं, जो आर्ट वाले हैं वो ये वाला लेते हैं। साठ साठ नंबर का उनका सब्जेक्ट आता है, बाकी तीस तीस नंबर का, तो डेढ़ सौ नंबर का टोटल आता है। ढाई घंटे का समय रहता है। और अगर हम बात करते हैं नेगेटिव मार्किंग की कि भैया का इसमें नेगेटिव मार्किंग भी होती है, ठीक है, तो क्या अपेयरिंग वाले भर सकते हैं? पहले ही बता दिया अपेयरिंग वाले भर सकते हैं। क्या इसमें नेगेटिव मार्किंग होती है? तो जी हाँ, इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, ठीक है। तो किसी भी प्रकार की कोई नेगेटिव मार्किंग अभी तक तो नहीं है, आगे आने वाले समय में हो या ना हो इसका फैसला तो गवर्नमेंट करेगी, आने वाली सरकारें बताएंगी, लेकिन प्रेजेंट टाइम में अभी कोई भी नेगेटिव मार्किंग ctet के एग्जाम में पेपर फर्स्ट, पेपर सेकंड दोनों में से किसी में भी नहीं है।
अब बात कर लेते हैं कि कितने परसेंट हमें चाहिए पास होने के लिए। तो बार बार इसको मैं बताता रहता हूं, आप लोगों को बता रहा हूं, यहां पर ध्यान दीजिएगा कि अनरिजर्व वाले जितने भी हैं, जनरल कैंडिडेट जितने हैं, उन सभी के लिए 90 नंबर चाहिए, मतलब 60 परसेंट मार्क्स चाहिए पास होने के लिए। Reserve candidate SC, ST, OBC, PW जितने भी हैं उनको बयासी नंबर चाहिए, मतलब 55 परसेंट चाहिए होता है पास होने के लिए ctet. तो ये दोनों ध्यान रखेंगे, इतना पास होना जरूरी है। और मैं ये लेकिन सबसे यही गुजारिश करूंगा जितने भी हमारे स्टूडेंट हैं कि आप लोग इससे ऊपर का ट्राई करिए, इसको तो सोच छोड़ ही दीजिए। मान लो कोई एस सी एस टी का भी स्टूडेंट है, अगर दूसरे स्टेट में अप्लाई करना चाहता है तो इस क्राइटेरिया में आ जाएगा, और अगर इतने नंबर रहेंगे तो दूसरे स्टेट में जाकर के फॉर्म नहीं फिल कर पाओगे। इसलिए मेरी गुजारिश यही रहेगी और शुभकामनाएं रहेंगी कि आप लोग इससे ज्यादा अंक लेकर के आए। ctet की क्लासेज आप लोगों के अगर इस वीडियो पे प्यार मिलता है, ज्यादा से ज्यादा आप शेयर करते हैं, तो ctet की क्लासेज भी जल्द ही हम आपको यहां पर शुरू कर देंगे। और आज की इस कक्षा में, आज इस इंफॉर्मेशन वीडियो के साथ में अभी के लिए मैं लूंगा विदा। और जाते जाते मैं आपको एक चीज बताता जाऊंगा कि खान ग्लोबल स्टडीज जो मोस्ट ट्रस्टेड लर्निंग प्लेटफॉर्म है, इस पर आप लोग जुड़ें। kgs टीचिंग के नाम से आपका अलग चैनल है जो टीचिंग को समर्पित है, टीचिंग से रिलेटेड सारी क्लासेस की आपकी तैयारी करवाएगा यूट्यूब पर और पेड में भी। तो आप लोग इसको शेयर करेंगे, अपने दोस्तों के साथ में साझा करेंगे और हमारे साथ में जुड़ते रहेंगे। इसी के साथ में हम लेते हैं आज और अभी के सेशन में हम विदा। मिलेंगे आपसे हम फिर आपसे ऐसी ही जानकारी के साथ में किसी नई वीडियो में। तब तक के लिए thank you so much, take care, bye bye, जय हिंद, जय भारत।